और मैं आज देश वासियों को यहां से विश्वात दिलाना चाहता हूँ कि आपने जिस प्रकारत हैं में बहुम्मत दे करके सरकार चलाने का सवभाग्य दिया है यह हम सब पादाईतों हैं कि हम सर्वम्मत का निरंतर प्यास करेंगे और देश को आगे ले जाने के लिए हम कोई कोड कसर नहीं छोड़ेगे साथियों NDA को करीब करीब तीन दसक हो चुके हैं यहना आजहादी के 75 साल में तीन दसक NDA यह सामान्य खटना नहीं है विविदता से भरे हुए अपनी लोकतांतरिक और सामाजी ग्रचना के बीच हो है यह तीन दसक की आत्रा एक भावत बड़ी मजमूती का संदेश देती और मैं आज बड़े गर्व के साथ कहता हूँ कि कसी एक समय वो था कि संगठन के कारकरता के रूप में इस एलाइंस का हिस्सा था व्यवस्ताओं से जुड़ा रहता था और आज सदन में बैठ करके आपके साथ काम करते मेरा भी नाता इसे तीस सान न का रहा है और मैं कह सकता हूँ हकी कोंतों के अत्त्थों के अधार पर कह सकता हूँ ये सबसे सफल एलाइंस है हम गर्वसे कहते रखने है कि पांच साल का टर्म होता है इस एलाइंस ने तीस साल में से पांच-पांच साल के तीन टर्म सफलता पुर्वक पार किये हैं और एलाइंस चोथे तम मैं एंटर कर रहा है साथियों इस बात को जो राज़िती के विशेशग्य है अगर मुक्त मन से मुक्तमन शब्द बहुत महत्पका है वे सोचेंगे तो पाएंगे कि एंडिये ये सत्ता प्राप्त करने का या सरकार चलाने का कुछ दलों का जमावडा नहीं है ये राष्ट प्रथम की मूल भावना से नेशन फर्थ के प्रपिक कमिटेड वैसा ये समूँ है और तीस साल का लंबा कालखन शुरू में साथ एसेंबल हुआ होगा लेकिन आज मैं कह सकता हूँ कि भारत के राज लिटी व्यवस्था में एक और्गेनिक एलाइंस है और ये मुल्यर श्रदेय अटल्य वहरी बाजपाई श्री पकासिंग जी बादल श्री बारता प्ठाकरे श्री जॉर्ज फनाडीच श्री श्रद्यादव अंगिनत नाम मैं कह सकता हूँ इन लोगों ने जिस बीच को बोया था वो आज भारत की जनता ने विश्वास का सींचन करकर के उस बीच को बटबुक्ष बना दिया है और हम सब के पास ऐसे महान नेताओं की विरासत है और हमें इसका गर्व है बिते दस वरसों में हमने एंडिये की उसी विरासत उसी मुल्यों को लेकर के निरंतर आगे बढ़ने का और देश को आगे बढ़ाने का प्रयास किया है जयते मैंने कहा मुक्त मन से राजनीटी के विश्लसा करेंगे तो देखेंगे कि एंडिये का जो लोग दिखते हैं न उसमें कॉमन चीज नजर आती है और वो है गुड गवर्नन्स इन सबने अपने अपने समय में अपने अपने कारकाल में जब जब जहां सेवा करने का मुका मिला है गुड गवर्नन्स इस देश को दिया है और इस पकार से एंडिये एक पकार से एंडिये कहते ही गुड गवर्नन्स यह अपने आप परियावाची बन जाता है साथियों हम लोगों के सभी के कारकाल में चाहे मैं गुजरात में रहू हो रहा हूँ या बाबु हमारे आंदर में रहे हो या नितिजिने बिहार के लिए भरपुर सेवा की हो हम सब के अंदर केंदर बिंदु में गरीब का कल्यान केंदरस्त रहा है और देश ने NDA के गरीब कल्यान के गूड गवर्णनस के दस साल को देखा है इतना नहीं मैं कह सकता हूँ देश ने से जीया है जनता जनारण ने सरकार क्या होती है सरकार क्यों होती है सरकार किसके लिए होती है सरकार कैसे काम करती है इसको पहली बार अनुभव किया है वरना जनता और सरकारों के बीच में एक खाई की व्यवस्था ही बनी हुई थी हमने उसको पाट दिया है हमने सबका प्रयास का मंत्र देश को नई उचाई पर ले जाने के लिए चरितार्थ करके देखा है साथियो एंडिये सरकार में हम अगले दस साल में मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूँ अगले दस साल में गुट गवणनेंस विकास नाहरीकों के जीवन में क्वालिटी अफ लाइट और मेरा व्यक्तिकर दूप से एक बहुत बड़ा ड्रीम है मैं लोग तंत्र की समरुद्धी को जब सोचता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि सामान्य मानवी के जीवन में से और खास करके मध्यमबर उच्च मध्यमबर कर उनके जीवन में से सरकार की दखल जितनी कम हो उतनी लोग तंत्र की मजबूती है